So hey guys welcome back to my channel MR Niraj official. And guys आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं जिसके मदद से आप घर बैठे अपने Aadhar card में mobile number, email ID registered करवा सकते। ये बिग अपडेट आया हुआ है और ये अभी का अपडेट, या फिर आपके पास में कोई बच्चा है उसका Aadhar card बनवाना चाहते हैं यानी कि इनरोलमेंट करवाना चाहते हैं, आधार इनरोलमेंट, तो आप घर बैठे ये काम कर सकते हैं। आईपीपीबी के तरफ से जो भी सर्विसेज जो भी दिया जाता है वो होम सर्विस स्टार्ट हो चुका है। आपके घर पे एक पर्सन विजिट करेंगे और आपके Aadhar card में आपका mobile number, email ID registered करेंगे, या फिर आपको कोई आधार इनरोलमेंट करवाना होगा तो वो आकर करेंगे। यहाँ पर यदि मान लीजिए कि आपके Aadhar card में पहले से कोई mobile number जुड़ा हुआ है, उस mobile number को आप भूल चुके हैं और आप चाहते हैं कि उस mobile number को चेंज करवाना, उस ईमेल आईडी को चेंज करवाना, या फिर अपने Aadhar card में नया mobile number ऐड करवाना, ऐसे में आपको आधार सेंटर जाने की जरूरत होती है जहाँ पे काफी सारा भीड़ होता है, या फिर कहीं CSC सेंटर पे जाने की जरूरत होती है, बहुत सारे आपको चक्कर लगाने की जरूरत होती है। तो अब ऐसा नहीं है, अब ये अपडेट आ चुका है और आप घर बैठे ये काम खुद से आप करवा सकते हैं। आपको सिर्फ एक रिक्वेस्ट फॉर्म डालना होगा, जो कि इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, जिसके मदद से आप mobile फोन से भी ये फॉर्म सबमिट कर सकते हैं और इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं और घर बैठे अपने ये सारे आधार का सर्विस जो भी है इसका लाभ उठा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
So Guys, इसके लिए वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से डायरेक्ट क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं, या फिर अपने ब्राउजर को भी ओपन करेंगे और यहाँ पर ये जो लिंक में यहाँ पर लिखा हुआ है इसको आप टाइप करेंगे। हम अपने टेलीग्राम चैनल पर भी इसका लिंक शेयर कर दिए, वहां से भी डायरेक्ट इस लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ जाएंगे।
देन यहाँ पर आपका फुल नेम सबसे पहले यहाँ पर टाइप कर देना है एंड यहाँ पर आपका जो भी पूरा एड्रेस है उस एड्रेस को यहाँ पर टाइप करना है। इसके बाद आप अपना यहाँ पिन कोड टाइप करेंगे एंड यहाँ पर ईमेल आईडी और अपना mobile number फिल करेंगे। आपके आधार के साथ जो भी mobile number, email ID update करवाना चाहते हैं वो यहाँ पर फिल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट सर्विस आएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ सिलेक्ट सर्विस में यहाँ से आप आईपीपीबी आधार सर्विस सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर ध्यान रहे आप आधार सर्विस सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर दो सर्विस आपको देखने के लिए मिल जाएगा, UIDAI child यानी कि जीरो से लेकर पांच साल के बीच में यदि आपके पास में कोई बच्चा है तो उसका आप एनरोलमेंट करवाना चाहते हैं तो फर्स्ट वाला सिलेक्ट करेंगे। यदि अपने आधार के साथ mobile number और ईमेल आईडी link करवाना चाहते हैं, यानी कि आप देख सकते हैं कि UIDAI mobile email ID to Aadhaar linking update, तो सिंपल सेकंड वाला ऑप्शन यहाँ से सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर जो भी आप mobile number फिल करेंगे उसके बाद यहाँ रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके mobile number पे ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड यहाँ पे कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं कि request submit successfully, request reference number, इस रेफरेंस नंबर को एक बार आप नोट करके रखेंगे एंड इसके बाद जब भी आपको स्टेटस चेक करना होगा तो इसको आप कॉपी कर लेंगे यहाँ से। इसके बाद आप देख सकते हैं कि click to track your request, तो सिंपल आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपना mobile number और या फिर रिक्वेस्ट नंबर जो कि आपने मैंने जैसे कि मैंने अभी बताया रिक्वेस्ट नंबर या फिर mobile number कोई भी यहाँ पर फिलअप करेंगे और फिर डिटेल पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर फेच पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि सीरियल नंबर वन है, ऑफिस यहाँ पे शो हो रहा है एंड स्टेटस पेंडिंग बता रहा है और रिक्वेस्ट डेट दिखा रहा है और यहाँ पे रिक्वेस्ट सर्विस दिखा रहा है। तो कुछ इस तरह से आप घर बैठे अपने Aadhar card में mobile number, email ID update करवा सकते हैं और यदि आपके पास में कोई बच्चा है तो उसका भी एनरोलमेंट यानी कि Aadhar card उसका भी बनवा सकते हैं।
So Guys, इसके बाद भी यदि आपके मन में कुछ क्वेश्चन है तो आप हमें comment में पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए इंटरेस्टेड टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।